जीवन में सबसे मुस्किल काम है सरल संतुलित बने रहना लेकिन यह नामुम्किन नहीं है यदि चंद छोटी छोटी बातों को आप अपनी दिन चर्य और जीवन का हिसा बना कर अपनी आदत में शुमार कर लेंगे तो जिन्दिगी ना सिर्फ बहतर लगेगी बलकि हेल्दी बनेगी यहां हम ऐसे ही टिप्स दे रहें जो आपके जीवन को बनाएंगे और भी बहतर हेल्दी नमबर वन कोशिश करें कि आप और आपकी सभी चीजें हमेशा व्यवस्थित रहें बहुत से लोग खुद भी अस्तवेस्त रहते हैं और अपना घर ऑफिस का डेस्क भी अ कारत्मक सोचने वालों के साथ ज्यादा बाचित ना करें नमबर तीन रात को जल्दी सोने की आदर डाले और सुबा भी जल्दी उठें नमबर चार हलका वयाम जरूर करें और हेल्दी नास्ता करें नमबर पांच आफिस को कभी भी घर पर ना लेकर आएं वहां का प्रेश बनाएं नमबर सेवन खाना हमेशा आराम से चबा चबा कर खाया आपकी सेहत और पाचन सकत के लिए अच्छा होगा नमबर एट रीडिंग हैविट डेवलप करें यानि रोजाना कोई अच्छी किताब अच्छा साहित जरूर पढ़ें या ना सिर्फ आपका ग्यान बढ़ नमबर 10 बैठते वक्त ध्यान रखें की पैरों को क्रॉस करके ना बैठें इसे रक्त संचार में रुकावट पैदा होती है जिससे पीठ दर्द कमर दर्द के अलावा वेरी कोज वेंस और स्पाइडर वेंस की समस्या भी होती है नमबर 11 बहतर होगा आप घुटनों की बज करने से सेहत को नुकसान हो सकता है नमबर 13 लगातार कंप्यूटर पर काम ना करें इसे आँखों कंधों और गर्दन पर प्रभाव परता है बीच बीच में ब्रेक लें कुछ सेकेंड तक आँखें बंद करके और गर्दन वा कंधों को भी घुमाकर रिलैक्स करें नमबर 14 हमेशा अपने मोबाइल पर ही ना बिजी रहे जब परिवार के साथ हो या वाक वगारा पर जाएं तो बहतर होगा कि मोबाइल स्विच आफ कर दे नमबर 15 हाईजीन का खयाल रखें ओरल से लेकर परसनल हाईजीन ना सिर्फ आपकी परसनालिटी के लिए बलकि अच्छे स्वास्त के लिए भी बहुत जरूरी है नमबर 16 खाना खाने से पहले और बनाने से पहले भी सावून से हाँ जरूर धोएं नमबर 17 खासते वाचीकते वक्त हाथ या रुमाल जरूर रखें नमबर 18 सोने से पहले ब्रश करना ना भूले नमबर 19 घर में वेंटिलेशन अच्छा होना चाहिए दिन के समय खिड़कियां खुली रखें ताकि ताजी हवा और भरपूर रोशनी रहे ऐसी का प्रियोग जरूरत पढ़ने पर ही करें और समय समय पर क्लीन भी करते रहें नमबर 21 हर बात को टोकना या दूसरों की गलतियां निकालना बंद कर दें इससे आपका चुछड़ापन बढ़ेगा और लोग आपको एक नेगेटिव इंसान समझेंगे नमबर 21 चुटी के दिन दिन भर आलस में ना पढ़ें ना रहें ना ही टीवी कम्प्यूटर के साथ चिपकें फैमली के साथ वक्त भी ताग वहीं गूमने जाएं बादचीत करें बच्चों को समय दें नमबर 22 मैसेज करते समय अक्सर लोग गर्दन जुका कर फोन और मैसेज पढ़ते हैं या टाइप करते हैं लेकिन यह तरीका गलत है इसे गर्दन पर जोर पढ़ता है और गर्दन और दर्द हो सकता है नमबर 23 जंक फूड कम खाए या ना सिर्फ मोटाबा बढ़ाता है बलकि से कैंसर उत्पन करने वाले तत्त भी होते हैं नमबर 24 अक्सर लोग कान साफ करने के लिए अपनी हेयर पिन या पैन या पैंसिल का इस्तेमाल करते हैं जबकि यह खतरनाक हो सकता है सुरच्छी तरीका या है कि छोटी उंगली पर टावल लपेट कर कान को साफ करें या फिर इयर ट्रॉफ का इस्तेमाल करें नमबर 25 अपना वज़न नियंतरन रखने के लिए हेल्दी लाइफ स्टाइल अपना है अगर आप मुटापे से के शिकार हैं तो उससे जुड़े रिस्क फैक्टर्स पर ध्यान दे और उच रख्त चाप डाइबिटीज स्ट्रोक या हार्ट डिसीज नमबर 26 हर वेक्त की जरुएत और बॉडी क्लास अलग होता है उसी के अनुसार डाइट और एक्सरसाइज प्लान करें अपना हपते भर का डाइट प्लान करके चार्ट बना ले नमबर 27 अपने डाइट में सेचुरेट फैक्ट्स और ट्रॉंस फैक्ट्स की मातरा कम करें रेड मीड डेरी प्रोडेक्स फ्राइड वा वेक्स्ट फूड कैंडीज और प्रोडेक्स फूड में कमी कर दें नमबर 28 अलग-अलग प्रोटीन्स लें ये आपको बींस, नट्स, सीट्स, टोफू, सोया प्रोडेक्स में मिलेगा कैलसियम युक्त परदाद भी जरूर लें जैसे दूद, छाच और दही इसके अलावा हरी पत्तिदार सबजियां भी कैलसियम की अच्छी सोत्र है 29 ओवर इटिंग से बचे हमेशा भूग से थोड़ा कम ही खाए, अक्सर अपना मन पसंद खाना देखते ही हम ज़्यादा खा लेते हैं, लेकिन ऐसा ना करें 30 बहुत ज़्यादा पेन किलर्स ना खाए, अक्सर हम सिर्दर्द या बदन दर्द होती है, कोई भी पेन किलर्स खा लेते हैं, जो नुकसान दायक हो सकती है, बहतर होगा, कोई घरेलोन उसका आजमाय या फिर डॉक्टर की सला ले 31 वीकेंड पर मसाज करवाए, इससे थकान भी मिटेगी और रक्त संचार भी बहतर होगा 32 छुटियां प्लान करें और आउड स्टेशन जाए, क्योंकि हवा पानी बदलने से ना सिर्फ आपका रिफ्रेश हो जाते हो, बलकि पेट संबन्दी रोग भी कम होते हैं 33 नियमेत रूप से हेल्थ चकप भी करवाते रहें, कई बार डाइबिटीस या रुख उच रक्त चाप जैसी बिमारियों का सालों तक पता नहीं चल पाता है 34 रात को आँखों में गुलाब जल डालें या फिर रुई के फाहों को गुलाब जल में भीगो कर आँखों पर रखें, इससे आँखों की ठकावट मिट जाती है 35 जो चीज़े आपके नियंतरन से बाहरों के लिए तनाव लेना बेवकूफियों जैसे आप समय से घर से निकले लेकिन ट्रेन या बस लेट हो जाती है बहुत जादा तेज बारिश या अन्य किसी वज़े से देरी हो गई हो तनाव ना ले क्योंकि यह आपके बस की बात ही नहीं है और इससे आपका उसूर भी नहीं है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन मंगल मैं हूँ